Hi guys, welcome back to my channel. दोस्तों अगर आप हमारे चैनल में पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, वीडियो को लाइक कर दे और शेयर करना मत भूले। तो चलिए दोस्तों बिना देर करते वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं Ajay Devgan सर अपने फैंस के लिए एक के बाद एक कई फिल्में लेके आने वाले हैं, जिनमें से ब्लॉकबस्टर उनकी फिल्म आई थी, 100वीं फिल्म थी तानाजी, जिस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस को हिला के रख दिया, इसी साल आई थी और ये एक सत्य घटना पर बायोग्राफिक फिल्म थी और इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर 285 करोड़ का जबरदस्त बिजनेस किया और ये ब्लॉकबस्टर हिट साबित हुई थी। उसके बाद तो दोस्तों Ajay Devgan तबाही मचा दी है। जिस तरह से अभी भारत का जो इंडिया चाइना वॉर चल रहा है उसके ऊपर एक मूवी बनाने जा रहे हैं Galwan Valley. दोस्तों इसके अलावा वो Bhuj the pride of India film अपनी, वो भी एक इंडियन आर्मी का पर बेस है और उस फिल्म को भी वो अभी OTT platform Disney plus और रिलीज़ करने वाले हैं। वो भी सत्य घटना पर आधारित है और उस फिल्म को 150 करोड़ के बजट में बिका। दोस्तों अगर उस फिल्म को उन्होंने OTT platform पर नहीं बिका होता और थिएटर पर रिलीज़ किया होता तो Bhuj the pride of India film लगभग 300 करोड़ का आंकड़ा आराम से थिएटर पर क्रॉस करती। उसके अलावा दोस्तों Ajay Devgan सर अपने करियर में हर तरह के रोल किए हैं, कॉमेडी हो, all the best Golmaal series है, या फिर एक्शन हो, सिंघम है, फिर ये तानाजी जैसा क्रिटिकल रोल हो, सभी रोल बखूबी निभाया है। और दोस्तों एक और फिल्म लेके आने वाले हैं जो कि अभी अपना 20 इंडियन आर्मी शहीद हो गए, उस हिसाब से उसकी फिल्म बनाने वाले हैं। अभी तक डायरेक्टर ते नहीं हुआ, पर वो फिल्म इस साल नहीं अगले साल रिलीज़ हो सकती है। इसके अलावा दोस्तों वो मैदान फिल्म में आने वाले हैं, जो कि उसमें वो एक फुटबॉलर का रोल, फुटबॉल के कोच का रोल करते नजर आएंगे। उसके अलावा उनकी फिल्म है, सबसे बड़ी फिल्म कह सकते हैं, gangubai kathiyawadi. जी हाँ दोस्तों, उस फिल्म को डायरेक्शन देने वाले संजय लीला भंसाली और उस फिल्म की स्टार कास्ट भी बहुत ही बढ़िया है। दोस्तों स्टार कास्ट में नज़र दौड़ाए तो हमें आलिया भट्ट, Ajay Devgan सर और emraan hashmi देखने को मिलेंगे। वहीं दोस्तों आलिया भट्ट एक गुजराती गर्ल का gangubai kathiyawadi का रोल करती नजर आएगी। वहीं दोस्तों emraan hashmi आलिया भट्ट के हस्बैंड का रोल करते नजर आएंगे। वहीं रिपोर्ट के अनुसार हमें Ajay Devgan सर एक गैंगस्टर का रोल करते नजर आएंगे। इससे पहले Ajay Devgan सर ने once upon a time in Mumbai में नेगेटिव रोल किया था गैंगस्टर का। तो दोस्तों ये सभी फिल्मों में से आप कौन सी फिल्म के लिए ज़्यादा एक्साइटेड है और दोस्तों Ajay Devgan के फैन है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो और प्रेस the bell icon ताकि ऐसी लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले मिले।